ओमान के पास एक तेल टैंकर समुद्र में पलट गया। इस पर तेरह भारतीय और तीन श्रीलंकाई समेत कुल 16 क्रू मेंबर सवार थे। ये सभी लापता हैं। इस पर तेरह भारतीयों के सवार होने की बात अब सामने आई है। ओमान के समुद्री सुरक्षा केंद्र ने इसकी जानकारी दी। समुद्री सुरक्षा केंद्र के मुताबिक प्रेस्टीज फॉल्कन नाम का तेल टैंकर दुबई के हमरिया पोर्ट से रवाना हुआ था। इस पर कोमोरोस का झंडा लगा हुआ था। ये यमन के अदन पोर्ट जा रहा था। डुक्म के पोर्ट टाउन के पास रास मदरका से करीब छियालीस किलोमीटर दूर दक्षिण पूर्व में तेल टैंकर पलट गया। क्रू मेंबर्स की तलाश में दो दिनों से सर्च और रेस्क्यू अभियान चलाया जा रहा है। वहीं भारतीय क्रू सदस्यों को ढूँढने के लिए इंडियन नेवी ने अपने युद्धपोत आईएनएस तेग और निगरानी के लिए एयरक्राफ्ट पी इक्यासी भेजा है। वॉरशिप ओमानी वेसल्स के साथ अदन पोर्ट के पास सर्च ऑपरेशन में शामिल है। मामले की सूचना मिलने के तुरंत बाद भारतीय नौसेना ने युद्धपोत को ओमान के लिए भेज दिया था।